हाई फ्रेम्स ऑनलाइन प्रिप्रेशन में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत श्वागत है एन फ्रेम्स आज का दूब वीडियो है यह आपका है टेट स्पेसल क्लासेज चल रही है सीटेट के लिए जिसमें हम इस समय आपके लिए लिक्चर वीडियो लेके आ रहे ह क्या है यह चैप्टर वन का एमसी क्यू है क्योंकि चैप्टर वन का जो थियोरी है वह आलड़ी हम आपको समझा चुके हैं तो प्लीज उसे वाच कर दीजेगा डिस्किप्शन बाक्स पे भी लिंक रहेगा तो वहां से भी आप देख सकते हैं या प्ले लिस्ट में जाके चैप्टर वन की थियोरी कंप्लीट होने के बाद हम आपके लिए इंप्टर वन से प्लेक्शन बन रहे हैं और जो यह वीडियो है अपर दोनों लोगों के लिए है क्योंकि दोनों का बाल विकास पर जो से लिए या नि जो बन से फिफ्ट क्लास और छो और को देख लेते हैं important mcq लेकिन उसकी पहले दिए आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजए वीडियो को like करें and share करें और अच्छा लगे तो comments करिएगा तो friends चलिए first question ले लेते हैं हमारा जो पहला question वो ये है हम आपको गिस करने का time भी देंगे आप गिस करिए अब आपकी कक्षा में एक बालक बड़ों से तू तड़ाक करके बोलता है यानि assist के साथ बोलता है तो बालक के इस assist बिवहार को दूर करने के लिए आप क्या उपाय करेंगे आप एक teacher है और आप class में पढ़ा रहे हैं और class का एक जो बच्चा है तू तड़ाक करके बोलता है नि assist के साथ बोलता है उसमें manners नहीं है तो बालक को आप जो assist बिवहार है उसके दूर करने के लिए आप क्या उपाय करेंगे क्या सुझाओ देंगे इसमें option देख लेते हैं बालक को सब के सामने आप प्रतारित करेंगे बी बालक के माता पिता से उससे प्रतारित करने को कहेंगे C. बालक को समझाएंगे कि अपनों से बड़ों को आप कहा जाता है तथा साथ ही आप भी अपनों से बड़ों से भूल कर भी तू तड़ाक नहीं करेंगे या फिड़ी आप बालक को आप कहकर संबोधित करने लगेंगे इसमें से राइट एंसर क्या हो सकता है? option आपके सामने है, आप answer guess कर लिजे, हम आपको time दे रहे हैं, चारों option में से क्या सही हो सकता है? I think answer आपने guess कर लिया होगा, चलिए मैं इसका right answer बता देती हूँ, इसका जो right answer है वो हो जाएगा आपका C, यानि कि बालब को समझाएंगे कि आप अपने से बड़ों को आप कहिए, यानि आप कहा जाता हूँ, साथ ही साथ जो हम है, हम भी दूसरों को जो हमसे बड़े हैं, उनसे तू तड़ाग नहीं करेंगे, बल्कि आप ही कहेंगे, ठीक है? तो राइट एंसर जो इसका है, वो क्या हो जाएगा? C हो जाएगा, ओके? चलिए, नेश कोस्टन हम ले लेते हैं, जो हमारा अगला कोस्टन क्या है? अगला कोस्टन ले लेते हैं कि पूर्व प्रात्मिक सिक्षा ग्रहन करने के लिए उपियुक्त आयू क्या है? अगला को बताना है कि पूर्व प्रात्मिक सिक्षा होती है, उसको किस आयू में दिया जाता है? उसको देने की एच क्या है? पूर्व प्रात्मिक सिक्षा को? यानि प्रात्मिक सिक्षा के पहले की जो सिक्षा होती है, पूर्व का मतलब होता है पहले का तो जो प्रात्मिक सिक्षा से पहले की सिक्षा होती है, बहुत आसान है, जो आपके सामने एंसर आपने से रेट कर लिया होगा, देखिए प्रात्मिक सिक्षा होती है, वो एज ह होती है you would say शे वर्च तो जो बच्चा होता है ले स्ट्वेंट होती है तब दोके 7ड और वह कि व सिद्वाश ट्रोट में वह होती है एज होती है वह पूरी प्रत्मेंगा अंतरगत आAS यानि जब बच्चे को प्ले में EU-KZ, LKZ बगरे में डाला जाता है ठीक है तो पूर्प्रात्मिक शिक्षा ग्रहण करने की ज़ोप्यूक्त आई है वो दो से छे वर्स होती है और छे से जो 12 सोती है वो होती है आपकी प्रात्मिक सिक्षागी, ठीक है, चलिएव अमने चेativa कोशन Bei अगला कोशन से क्या मानो की ग्यानीद्री नहीं है, मानो की ग्यानीद्रिया कौन कौन सी नहीं है, अब आपको इस में बताना है, आपके सामने है, आपको पता है, कि 5 ग्यानिंद्रिया होती है, और गैसें族 होते हैं, अब उनमें से, इसमें जो आप शाजन दिया है, कौन से नहीं है, ठीकिए, गला, नाक, आक, जीव, अब इन में से कौन सी ग्यान इंद्री नहीं है बहुत यासान सा ओजी जी सा है तो आपने से सलेक्ट कर लिया होगा कि ग्यान इंद्री के अंतरगत कौन सी चीज नहीं आती है तो देखे इसका जो राइट एंसर है वो आपका हो जाएगा यानि जो गला है वो ग्यान इंद्री के अंतरगत नहीं आता है जो नाक है आख है जीव है ये ग्यान इंद्री के अंतरगत आते हैं ठीक है तीनों चीजें आती है तो इसका जो राइट एंसर है वो क्या हो जाएगा ए हो जाएगा गला चलिए अबने स्कुश्चनम ले लेते हैं अगला कुश्चन है विकास के संबंद में निम्न में से क्या संबंधित नहीं है कार शमता में ब्रिधी बेवहार में परिवर्तन सी देख लेते हैं सुभाव एम दिश्टिकोर में परिवर्तन या फिर D. आकार में परिवर्तन विकास के संबंद में निम्न में से क्या संबंधित नहीं है और option आपके सामने है answer आप सिलेट कर लिजए विकास के संबंद में या विकास से संबंधित कौन सी چीज नहीं है जो नीचे दी गई है election में जो विकास से संबंदित नहीं है वो आपको बताना है तो इसका जो right answer है वो हो जाएगा आपका select कर दिया होगा आपने चलिए मैं बता देती हूँ इसका जो right answer है वो हो जाएगा आपका D, आकार में परिवर्तन, कार शम्ता में बृद्धी भी विकास से संबंदित होती है, बेवहार में परिवर्तन, ये तो आपके विकास की डिफिनिशन में ही परिवासा में ही आजाएंगी, जो अनवरत ये विकास होता रहता है, ठीक है ना? तो कार शम्ता में बृद्धी, विवहार में परिवर्तन, सुभायम दिश्टकोल में परिवर्तन, ये सब विकास से संबंदित होते हैं, इसमें विकास होते रहते हैं, लेकिन आकार में जो परिवर्तन होता है, ये विकास से संबंदित नहीं है, ठीक है? अब चलिए अगला क कख्षा में से कुछ शात्रों को चुन कर 6 महीने में उनमें होने वाले विकास की एक रिपोर्ट तयार करना चाहते हैं तो इसके लिए आप निम्न में से क्या चुनेंगे आप अपनी कख्षा में या इस टीचर के रूप में कुछ शात्रों को आप चुनते हैं और उसमें 6 मह उनकी लंबाई आप नापेंगे, जिन चात्रों को आपने चुना है, या फिर प्रतेक मां उनका बजन आप तोलेंगे, ठीक है, या फिर प्रतेक मां उनके आकार में होने वाले परिवर्तन की जांच करेंगे, या फिर प्रतेक मां उनकी रूचियों, आदतों, दिश्टिकों सुभाव व्यक्तिगत बेवहार आदमी होने वाले परिवर्तनों की चांच करेंगे आप इन में से क्या करेंगे अब आपको राइट एंसर इसका देना है देखे कोश्चन जो है मैं आपको एक वार फिर से बता दूँ कि कोश्चन ये पूछ रहा है आप से कि आप उपनी कक् रहेंगे उन चात्रों का तो देखे इसका जो राइट एंसर आपने सेलेट कर लिया होगा इसका जो राइट एंसर हों मैं बता देती हूं राइट एंसर इसका हो जाएगा डी यानि प्रतेक्मा उनकी रुची आदर दिष्टिकोर सोभाव व्यक्तित बेवहार आदमी होने परिवर्तनों की जाच करेंगे अभी भी हम पढ़के आए हैं कि विकास में कौन-कौन सी चीज़े आती हैं रुचिया आती हैं दिष्टिकोर आता है सुभाव आता है व्यक्तित आता है बेवहार में परिवर्तने सभी चीज़ें विकास से संबंदित हैं तो इसका जो बच्चों में इमांदारी की सिक्षा देना चाहते है तो इसके लिए आप क्या करेंगे ए बेइमान बच्चों को कठोर दंडे देंगे बी बच्चों के समलक्ष इमांदारी के महत उपर बिस्तार पूरव प्रकाश डालेंगे सी इमांदार बच्चों को पूरस्कृत करें या फिड़ी बच्चों को इमानदार व्यक्तियों की सफलता के उतारण देंगे आप इन में से क्या करेंगे यदि आप एक टीचर है और अपनी कक्षा में आप बच्चों को इमानदारी की सिक्षा देना चाहते हैं तो option आपके सामने हैं जल्दी से answer आप सलेट कर लिजे I think आपने answer select कर लिया होगा इन में से right answer क्या होगा तो चलिए मैं बता देती हूँ इन में से right answer जो होगा वो होगा कि C हो जाएगा यानि इमानदार बच्चों को पुरस्कृत करेंगे जो आप इमानदार बच्चों को पुरस्कृत करेंगे तो जो earn बच्चे हैं वो भी इसस इसका जो राइट एंसर है वो सही होगा ठीक होगा कि मांदार बच्चों को पुर स्क्रित करेंगे ठीक है ना चलिए उग जल्दी से अन्नेर्श क्वेशन देख लेते हैं अगला question है कि विकास की सबसे जटी लवस्था है विकास की सबसे जटी लवस्था कौन सी है सैसवकाल या सैसवस्था जिसे हम कहते है कि सोरा वस्था, युवा प्रोडा वस्था या फिर ब्रिद प्रोडा वस्था विकास की सबसे जटी लवस्था कौन सी है बिरिये इंपोर्टन कुश्टन से यह है तो विकास की सबसे जटील अवस्था कौन सी है जल्दी से आप answer select कर लीजिये बिकास की सबसे जटील अवस्था जो है वो होती है बी किसोरा वस्था इसे आदी तूफान की अवस्था भी कहा जाता है एक question यह भी बनता है कि आदी तूफान की अवस्था को किस नाम से जाना जाता है यह पिर किसोरा वस्था को दूसरे किस नाम से जाना जाता है तो वो हो जाएगा आदी तूफान की अवस्था ठीक है तो बिकास की सबसे जटील अवस्था जो होती है किसोरा वस्था होती है चलिए निश question ले लेते हैं निंगला कुश्चन है मैं कौन हूं, क्या हूं, मैं भी कुछ हूं आधी ऐसी जो प्रवल भावनाएं होती हैं विकास की किस अवस्था की ओर इखती है? मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मैं भी कुछ हूँ, जो आदी ऐसी भावनाएं होती है, वो विकास कि किस अवस्था में आती है, किसोरा अवस्था में, या फिर प्रोडा अवस्था में, पूर वाल्य अवस्था में, या वाल्य अवस्था में, बेर इंपोर्टन कुश्चन सी आ आपका है और जस्ट भी इसका मैंने जिक्र किया भी था कोई कैसे अवस्था होती है ठीक या ना प्रवल भावना है यानि कि आधी तूफान की अवस्था एंसर आपको मिल गया होगा आपने सेलेक्ट कर भी लिया होगा तो इसका जो राइट एंसर है वो हो जाएगा A यानि जो किसोर आवस्था होती है इस अवस्था में बच्चे सोचते हैं उनके मन में चीज़े आती हैं मैं कौन हूँ क्या हूँ मैं भी कुछ हूँ एक एहम की भावना जो होती है बच्चों में आ जाती है वो किस अवस्था में एहम की भावना आती है वो किसोर आवस्था में आती है चलिए अगला कुशन ले लेते हैं अगला कुशन है कि जब किसी किसोर में किसी वस्तू समस्या या परिस्थिति के लिए निजी अस्तर पर निर्ने लेने की छमता का विकास परिपक्त को होने लगता है तो इस विकास को कहते हैं यानि जब किसी किसोर में किसी वस्तू समस्या या पिर परिस्थिती के लिए निजी अस्तर पर निर्ने लेने की छमता का विकास जो होता है वो परिपक्क होने लगता है तो उसे इस विकास की अवस्था को क्या कहते हैं चलिए इसमें से option देख लेते हैं ओके यानि की परिपक्कता की अवस्था या पिसंग्यानात अध्यात्मिक विकास या इन में से कोई भी नहीं तो देखिए इसका जो राइट एंसर क्या होगा आप सरेक्ट कर लिजे इसका राइट एंसर जो होगा मैं वता देती हूं वो होगा भी यानि संग्यानात्मक विकास की अवस्था कहते हैं ठीक है निर्नलेने की भावना निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है यह विचार संबंदित है विचार किसे संबंदित है मैंने जब आपको इसकी थियोरी पढ़ाई थी तब मैंने इसमें सिध्धान्त आपको बताये थे फर्स्ट थियोरी में आपके सिध्धान्त है उसमें मैंने कोशन बताया था कि इस त प्रक्रिया का सिद्धांत की सिद्धांत के अंतर गति कहा गया है कि मानोव विकास से एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है option आपके सामने है answer आप select कर लिजे बहुत ही आसान इसका answer है तो आपने select कर लिया होगा चलिए मैं इसका answer बता देती हूँ इसका जो right answer है वो होगा बी निरंतरता का सिद्धांत ओके यहाँ पे भी देखिए निरंतर चलने वाली प्रक्रिया निरंतर यानि लगातार चलने वाली प्रक्रिया निरंतर और निरंतरता ठीक है तोड़ा ऐसे भी आप गिस कर सकते हैं तो मानो विकास एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया या सतर चलने वाली प्रक्रिया या निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है कोश्चन कुछ भी पूचे अंसर आपका निरंतरता का सिद्धांत ही होगा ठीक है चलिए अगला कोश्चन ले लेते हैं जल्दी से अगला कोश्चन है मानों का विकास निम्न में से किस पर निर्भर होता है उसकी बृध्धी पर B उसके वातवरण पर C उसकी बुध्धी पर D उसकी बृध्धी तथा वातवरण से मिलने वाली परिपकता पर question समझेगा मानों का विकास निम्नि में से किस पन निर्भर होता है तो इसका right answer क्या होगा जल्दी से option आप देख लिजे A, B, C, D option है बृध्धी पर, बातावरण पर या बुद्धी पर या फिर बृध्ध या बातावरण से मिलने वाली पर पक्तावर देखिए मानों का जो विकास होता है वो इन दोनों चीजों पर निर्भर होता है यानि कि बृध्धी और बातावरण पर तो right answer हो जाएगा D, यानि उसकी बृध्धी तथा बातावरण से मिलने वाली जो पर पक्ता होती है उस पर मानों का विकास निर्भर होता है तो इसका जो right answer है, वो क्या हो जाएगा? D हो जाएगा. चलिए last question और next question ले लेते हैं. अगले question है कि उच्छ प्रात्मिक अस्तर के बालक की विसेस्ता नहीं है. उच्छ प्रात्मिक अस्तर के बालक की विसेस्ता नहीं है. कारियों को सिगता से करना, dating करना, बिविन प्रकार क बेवहार का प्रदर्शन करना, सफलता को अनुभव करने की चाहे रखना. अभी इसमें से बताना है कि उच्छ प्रात्मिक अस्तर के बालक होते हैं, उनकी विसेस्ता के अंतरगत नहीं आता है, क्या चीज नहीं आता है. तो इसका जो right answer है, आपने सरेट कर लिया होगा, औ प्रदर्शन करना, सफलता को अनुभव करने की चाहे रखना, यह सभी तीनों चीजें जो होती है, उनकी प्रात्मिक अस्तर के बालक की विसेस्ता के अंतरगत आती है, डेटिंग करना यह उसके अंतरगत नहीं आती है, तो right answer हो जाएगा, तो friends यह था आज का वीडियो जि की, आपके थियोरी के बाद हम इसको लेके आ रहे हैं, तो अगर आपने थियोरी देखी है, तो बहुत आराम से आप इसको समझ सकते हैं, यह वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर ज़रूर करिएगा, एन अच्छा लगे तो कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लेजे, और नेस्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए, टेक केर, बाए